Hello hello friends, good morning, welcome back to my channel. और बताइए फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब? I hope कि आप सब बढ़िया होंगे और मस्त होंगे।
तो
फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे पालक की एकदम नई रेसिपी, यानी कि पालक का देसी स्टाइल सब्जी, जिसे बनाना बहुत ही आसान है। और ये सब्जी देखने में जितनी शानदार है, खाने में बेहद ही टेस्टी और हेल्दी होती है। तो चलिए बिना देर किए हुए इसे बनाना शुरू करते हैं।
तो
फ्रेंड्स, पालक का देसी स्टाइल सब्जी बनाने के लिए मैंने यहाँ पे लिया 500 ग्राम पालक और इन्हें साफ करके तीन चार बार पानी में धो लिया है।
और
अब हम इनको कढ़ाई में रख के बिना पानी डाले गैस पे रख देंगे उबाल आने के लिए।
और
फ्रेंड्स, पालक में हम पानी नहीं डालेंगे क्योंकि पालक में बहुत ज़्यादा पानी होते हैं, तो अपने ही पानी से पालक जो है अच्छे से बॉयल हो जाएगा। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे पालक बॉयल हो गया और अब हम गैस ऑफ कर देंगे।
और
पालक ठंडा होने के बाद फिर इनको ट्रांसफर कर लेंगे एक जार में।
तो
फ्रेंड्स, पालक ठंडा होने के बाद हम इनको जार में रख लिए हैं और अब हम इसमें डालेंगे दो हरी मिर्च, छः सात लहसुन की कली और आधा चम्मच जीरा। डालने के बाद जार का ढक्कन लगा लेंगे और ढक्कन लगाने के बाद जो है इनको एकदम बारीक पीस के इनका पेस्ट बना लेंगे।
तो
फ्रेंड्स, यहाँ पे पालक अच्छी तरह से पीस गया, आप देख सकते हैं। और अब हम इनको एक बर्तन में निकाल लेंगे, जार में थोड़ा सा पेस्ट जो है बचा लेंगे।
और
तो फ्रेंड्स, आप आप देख सकते हैं हम जो पालक का पेस्ट बनाए हैं इसमें ऐड करेंगे आधा कप जो है बेसन। और बेसन डालने के बाद हम इनको अच्छी तरह से मिला लेंगे ताकि बेसन जो है पालक की पेस्ट में अच्छी तरह से मिल जाए।
तो यहाँ पे
पालक और बेसन अच्छी तरह से मिल गया है और अब हम इसमें डालेंगे आधा चम्मच नमक, आधा चम्मच मसाला और इन सबको डालने के बाद जो है फिर एक बार इनको अच्छे से चला लेंगे, हाथों से मतलब मिला लेंगे। और यहाँ पे जो है इनका पेस्ट जो है घोल बन के तैयार हो गया और इस घोल में हम पानी नहीं डालें क्योंकि पालक के पेस्ट से ही इनका घोल बन के तैयार हो गया। और इनका घोल जो है बहुत पतला नहीं करना, आप देख सकते हैं इस तरह का घोल बनाना। यहाँ पे ये घोल वाला मिक्सचर जो है बन के तैयार हो गया और अब हम इस मिक्सचर को जो है एक प्लेट में रख के फैला लेंगे।
और तो फ्रेंड्स अब आप
आप देख सकते हैं हम सारे मिक्सचर को प्लेट में जो है रख के फैला लिए हैं और अब इस प्लेट को हम रख देंगे साइड में। और अब चलिए थोड़ा सा मसाला बना लेते हैं। तो फ्रेंड्स, मसाला बनाने के लिए हम वही जार लेंगे जिसमें हम थोड़ा सा पेस्ट जो है बचा के रखे थे।
तो
इसी जार में हम एक टमाटर, एक प्याज, चार पाँच जो है लहसुन की कली, एक पिंच अदरक का टुकड़ा, दो हरी मिर्च और आधा चम्मच जीरा डाल ढक्कन लगा के इनको बारीक पीस लेंगे।
और
तो यहाँ पे मसाला बन के तैयार हो गया है और अब हम इसी मसाले में ऐड करेंगे आधा चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच गरम मसाला। आप चाहे तो कोई भी मसाला इसमें डाल सकते हैं और डाल के इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
तो
फ्रेंड्स, लीजिए सब्जी का मसाला बनके तैयार हो गया है और अब चलिए सब्जी बनाते हैं।
तो
तो यहाँ सब्जी बनाने के लिए हम गैस पे एक कढ़ाई रखेंगे, उसमें दो चम्मच सरसों का तेल डालेंगे। तेल गर्म होने के बाद उसमें डाल दिए आधा चम्मच जीरा।
और
जीरा डालने के बाद इसमें डालेंगे चुटकी भर हींग और हींग तड़कने के बाद जो है डाल देंगे अब इसमें पिसा हुआ मसाला। और फ्रेंड्स, आप चाहें तो इसमें खड़ा मसाला का भी तड़का लगा सकते हैं और मैं बस जीरा और हींग डाल के तड़का लगा रही हूँ, इससे भी इसका स्वाद जो है बहुत बढ़िया आएगा। और देखिए मसाला डालने के बाद हम इनको भून लेंगे अच्छे से।
तो यहाँ
ये मसाला भून गया है और इसी मसाले में हम डालेंगे थोड़ा सा जो पालक का पानी बचा था उस पानी को जार में मिला के डाल देंगे ताकि जार में जितने भी मसाले लगे सब पानी के साथ आ जाएं।
तो यहाँ
अब हम पानी डाल दिए और इन सबको एक बार और अच्छे से मिला लेंगे। और इस मसाले को थोड़ा सा और भूनने के लिए हम एक कटोरी में पानी लेंगे और उस पानी को इसी ग्रेवी के अंदर मतलब कढ़ाई के अंदर, और आप देख सकते हैं फ्रेंड मैं कैसे रख रही हूँ, इसी तरह से बिल्कुल रखना है।
तो रखे
और पानी रखने के बाद मतलब कटोरी रखने के बाद इसी के ऊपर जो है जो प्लेट वाला मिक्सर हम फैला के रखे थे ना, वो मिक्सर इसके ऊपर रख देंगे और रख के फिर ढक्कन लगा के हम इनको पाँच मिनट जो है थोड़ा सा स्टीम कर लेंगे मीडियम टू लो फ्लेम, जिससे हमारा मसाला भी भुन जाएगा और साथ में हमारा मिक्सचर भी स्टीम हो जाएगा।
पे।
और फ्रेंड्स, इस मिक्सचर को आप कढ़ाई में बहुत केयरफुल रखिएगा क्योंकि कढ़ाई गर्म है तो हाथ जलने का थोड़ा सा चांसेस यहाँ पे रहते हैं।
और
यहाँ पे पाँच मिनट हो गए हैं और अब हम चेक कर लेंगे हमारा मिक्सचर जो है स्टीम हुआ है कि नहीं। तो यहाँ पर हमारा मिक्सचर अच्छे से स्टीम हो गया और अब हम इस प्लेट को बाहर निकाल लेंगे और निकाल के रख देंगे ठंडा होने के लिए।
और
साथ में पानी वाला कटोरी भी बाहर निकाल लेंगे और फिर मसाले को जो है चला लेंगे एक बार। और यहाँ पे हमारा मसाला जो है भून गया अच्छे से और अब हम इस मसाले में थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे, वही गर्म वाला पानी डाल देंगे कटोरी वाला।
और
ऊपर से मैं थोड़ा सा और पानी डाली हूँ क्योंकि मुझे पानी थोड़ा सा कम लग रहा है और आप उतना ही पानी डालिएगा जितना आपको ग्रेवी चाहिए, गाढ़ा पतला जितना चाहिए उसके हिसाब से पानी इसमें डालिएगा।
और साथ
में डालेंगे थोड़ा सा नमक। यहाँ पे एक बात ध्यान दीजिएगा, जो हम लोग पालक का मिक्सचर स्टीम किए उसमें भी नमक डाल के स्टीम किए हैं, तो इसलिए नमक अपने हिसाब से डालिएगा।
तो
यहाँ पर हम ग्रेवी में नमक डाल दिए हैं और नमक डालने के बाद इनको एक बार अच्छे से चला लेंगे। चलाने के बाद इनका ढक्कन लगा देंगे और ग्रेवी में एक उबाल आने देंगे।
और
जब तक ग्रेवी में उबाल आएगा तब तक चलिए जो हम प्लेट में मिक्सचर रखें ठंडा होने के लिए उनको चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पर हमारे मिक्सचर अच्छे से ठंडा हो गया और अब हम इनको कट कर लेंगे।
तो
यहाँ पर आप अपने आकार में कट कर लीजिएगा, मैं यहाँ पे स्क्वायर शेप में कट कर रही हूँ।
तो
फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए कितना अच्छे से कट हो जा रहा है, नीचे प्लेट में भी एक भी चिपका हुआ नहीं है, इसका मतलब ये अच्छे से स्टीम हुआ है।
और
इसका कलर भी देखिए कितना अच्छा आया है। मैं इस सब्जी में हल्दी नहीं डाली हूँ, ना ही ग्रेवी में और ना ही इस मिक्सचर में। अगर आप चाहें तो हल्दी डाल के इस सब्जी को बना सकते हैं।
तो
यहाँ पे सारा पीसेस अच्छे से कट हो गया है। अगर आप चाहें तो इन पीसेस को ऐसे ही खा सकते हैं, या तो फ्राई करके या फिर सब्जी में बना के, किसी के साथ भी ये खाने में बहुत अच्छे लगेंगे।
लेंगे
हम यहाँ पे इसकी सब्जी बनाएंगे। तो चलिए एक बार हम ग्रेवी चेक कर लेते हैं कि ग्रेवी में उबाल आया है कि नहीं। तो यहाँ पे ग्रेवी में उबाल आ गया है और अब हम इन सारे पीसेस को ग्रेवी के अंदर डाल देंगे और डाल के एक बार चला लेंगे।
और
चलाने के बाद इसमें थोड़ा सा बारीक कटा हुआ धनिया डाल देंगे।
और
धनिया डालने के बाद इनको एक बार अच्छे से चला लेंगे। चलाने के बाद फिर इनका ऊपर से ढक्कन लगा देंगे। ढक्कन लगाने के बाद फिर इनको दो मिनट और पका लेंगे। तो चलिए हम दो मिनट के बाद आपसे मिलते हैं।
तो
फ्रेंड्स यहाँ पे दो मिनट हो गया है और आप देख सकते हैं सब्जी हमारा बन के तैयार हो गया है और अब हम गैस ऑफ कर देंगे और इस सब्जी को एक बाउल में ट्रांसफर कर लेंगे।
तो
यहाँ पे मैं इस सब्जी को एक बाउल में निकाल ली हूँ और इस सब्जी को थोड़ा सा और शानदार बनाने के लिए मैं इसके ऊपर तड़का लगा रही हूँ और तड़का जो लगा रही हूँ लहसुन और कश्मीरी लाल मिर्च है। कश्मीरी लाल मिर्च फ्रेंड्स बहुत कम तीखी होती है।
तो फ्रेंड्स
सब्जी हमारी बन के तैयार हो गई है। पालक का एकदम देसी स्टाइल शानदार सब्जी बन के हमारी तैयार हो गई और ये सब्जी दिखने में जितनी शानदार है खाने में उतना ही टेस्टी और यम्मी है।
गई है।
आप इस हेल्दी सब्जी को एक बार ज़रूर बनाइए। आपके घर पे जब मेहमान आते हैं ना तब भी आप उनको ये सब्जी बना के खिला सकते हैं, ज़्यादा पसंद आएगा।
को बहुत
और जो पालक पनीर खाते हैं ना वो भी खाना भूल जाएंगे और इस सब्जी को खाने के लिए दीवाने हो जाएंगे।
तो आप इस
सब्जी को एक बार ज़रूर बनाइए, बनाकर खाइए और खाने के बाद जब आपको अच्छा लगे तो मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा। साथ में मेरी वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा फैमिली और फ्रेंड्स में।
और।
Thank you, thanks for watching, bye bye.